हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारा यूट्यूब चैनल Ghar Ki Rasoi and tips and vlogs में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं चना का स्वादिष्ट एवं हेल्दी साग। इसके लिए हम आधा केजी चना लिए हैं। इसको अच्छी तरह से धोकर रात में रख दिए थे, छन्नी में पानी सारा एक्स्ट्रा निकल गया था। आधा केजी पालक, बथुआ, सरसों तीनों मिक्स लिए हैं। इसको भी धोकर रात में रख दिए थे, सारा एक्स्ट्रा पानी छन गया है। अब हम इस तरह से कटिंग कर लेंगे बारीक बारीक, आप देख सकते हैं। हम फसूल की सहायता से काट रहे हैं, इससे जल्दी साग कट जाते हैं। इस तरह से आप देख सकते हैं। हमारे गांव में इसी से साग काटे जाते हैं, साग सब्जी। आप चाहे तो चाकू से भी काट सकते हैं। सर्दी का सीजन में चना, बथु, सरसों का साग खाने का मज़ा ही कुछ और है। हेल्दी भी होता है और स्वादिष्ट भी। हर कोई खाना पसंद करेगा इस साग को। और इसमें कोई मसाले नहीं लगते हैं, इसलिए बहुत ज़्यादा ही हेल्दी होता है साग। बस एक छोटा चम्मच सरसों तेल में बनकर तैयार हो जाता है। आप देख सकते हैं कितने आसानी से साग कट रहे हैं। इसी तरह से हम सारे साग को काट लेंगे। हम सारे चने के साग को काट लिए हैं, इसको डाल लेते हैं कुकर में। आप देख सकते हैं इस तरह से। इसी तरह से हम बाकी साग को भी काट लेंगे। सरसों, बथु, पालक जो है उसको भी काट लेंगे। चने के साग में बथु और सरसों का डालना ज़रूरी होता है, कम से कम थोड़ा भी डालना चाहिए, तभी चने के साग अच्छे से सॉफ्ट होंगे, गलेंगे और स्वादिष्ट लगेंगे। इसी तरह से हम सारे साग को काट लेंगे, आप देख सकते हैं। इसी तरह से हम सारे साग को काट लिए हैं। अब हम सारे साग को कुकर में डाल लेंगे। ये साग में पानी डालना नहीं होता है, ये अपने आप पानी छोड़ता है।
हम सारे साग को डाल दिए हैं, आप देख सकते हैं। आठ दस हरी मिर्ची को डाल देंगे। एक चम्मच अदरक को बारीक छोटे छोटे टुकड़े में काट कर डाल देंगे। दस बारह कली लहसुन का स्वाद अनुसार नमक, एक दो चम्मच के करीब छोटे चम्मच से पानी डालेंगे ताकि नमक मिल जाए साग में और उसको ढक देंगे इस तरह से, ऊपर नीचे कर देंगे और ढक्कन लगाकर कुकर का हाई फ्लेम में एक सीटी आने तक इंतज़ार करेंगे। एक सीटी आने के बाद लो फ्लेम में चार पाँच सीटी और लगाएँगे। पाँच सीटी फिर से लगा लेने के बाद कुकर ठंडा हो गया है, आप देख सकते हैं। साग अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गया है, इस तरह से दबा कर देखेंगे हाथ से। आप देख सकते हैं साग अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गया है। अब हम इसको दाल घूटने वाले की सहायता से घूट लेंगे। आप देख सकते हैं इस तरह से। आप चाहे तो मिक्सी में भी डालकर साग को ठंडा होने के बाद मोटा दरदरा पीस सकते हैं। ज़्यादा बारीक करने से साग में अच्छे टेस्ट नहीं आएँगे, इसलिए ज़्यादा बेहतर होगा कि आप इस तरह से मैश करने वाले से आप मैश कर सकते हैं। ये आसानी से मैश हो जाता है, आप देख सकते हैं। मैश करते हुए इसमें जो एक्स्ट्रा पानी है उसको अच्छी तरह से सुखा लेंगे, तभी चने के साग स्वादिष्ट लगेंगे। आप देख सकते हैं कितने अच्छे मैश हो गए हैं साग। इसमें जो हल्का सा पानी है उसको अच्छी तरह से सुखा लेंगे। अभी ही हम इसमें दो छोटे चम्मच सरसों तेल डाल दिए हैं। फिर से दो तीन हरी मिर्ची डाल दिए हैं, मिला लेंगे अच्छी तरह से, क्योंकि हम इस साग में तड़के लगाने वाले नहीं हैं। ये ऐसे ही स्वादिष्ट लगता है चना का साग। इसमें हमारे गाँव में तड़का नहीं लगाया जाता है। अगर आप चाहे तो लहसुन, हरी मिर्ची का तड़का लगा सकते हैं, लेकिन हम नहीं लगाते हैं, इसीलिए हम पहले ही अदरक लहसुन का इस्तेमाल कर लिए हैं। ऐसे ही साग बहुत टेस्टी बनता है। आप देख सकते हैं सारा एक्स्ट्रा पानी भी साग का सूख गया है।
एकदम स्वादिष्ट हेल्दी साग बनकर तैयार हुआ है। तो अब हम गैस को बंद कर देते हैं। ऐसे ही एक दो मिनट चला देते हैं। साग ठंडा हल्का हो गया है। आप देख सकते हैं कितने अच्छे साग बने हैं। साग हमारा सर्व करने के लिए तैयार है। चने का हेल्दी स्वादिष्ट साग। आप देख सकते हैं कितने अच्छे साग बनकर तैयार हुए हैं। आप इस साग को दाल, चावल, रोटी, पूड़ी, पराठे किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ये बहुत स्वादिष्ट और हेल्दी होता है। सर्दी में चने के साग का मज़ा ही कुछ और है। तो आप इस तरीके से एक बार चने के साग ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड। यकीन मानिए आपको बार बार इसी तरह से बनाने का मन करेगा चने का साग। एकदम स्वादिष्ट, हेल्दी, बनाने में भी आसान। इसमें कोई मसाले का भी यूज़ नहीं हुआ है, ना ही हल्दी का। ऐसे ही ये स्वादिष्ट और हेल्दी भी है। तो इस तरह के नए नए वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब, साथ में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि कोई भी नए वीडियो अपलोड करने से सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास जाए और आप नए नए रेसिपी और tips की जानकारियाँ प्राप्त कर सकें। Thanks for watching. मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।